हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Agri mantra में। और दोस्तों आज हम आपके लेकर आए सेक्शन ऑफिसर Horticulture की ऑनलाइन क्लास 21। और जैसा कि आपको पता है क्लास 1 से लेकर क्लास 20 तक आ चुकी हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां पर क्लिक करके आप सभी रिमेनिंग सेशन देख पाएंगे। और आज हम कंटिन्यू करेंगे क्लास 21 जो रहेगी most important topic classification of flowers. तो दोस्तों आज हम flowers का वर्गीकरण जानेंगे कि कितने टाइप्स में उनको क्लासीफाई किया गया है और कौन-कौन से उसके एग्जाम्पल्स है। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और वीडियो को लास्ट में आपके लिए बहुत प्यारे MCQs हैं और लास्ट में आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। और उससे पहले जो भी लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल से तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करिए ताकि आपको Agriculture job notifications की video and agriculture competitive exam की वीडियो टाइम से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला अगर हम क्लासीफाई करेंगे तो based on season of growing. तो सीजन ऑफ ग्रोइंग की बेस्ड पे जो flowers को क्लासीफाई किया जाता है वो मेन तीन टाइप्स में किया जाता है, summer season annual, rainy season annual और विंटर सीजन एनुअल। सबसे पहले जानेंगे कि समर सीजन एनुअल में कौन-कौन से flowers आते हैं, जिसमें आपका जिनिया हो गया, कोचिया हो गया, पोर्तुलका हो गया, उसके बाद तिथोनिया, बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, सनफ्लावर हो गया, डेजी हो गया, गोम्फ्रेना हो गया। तो ये सारे आपके flowers ऐसे हैं जो समर सीजन एनुअल्स flowers होते हैं, जिसके एग्जाम्पल मैंने अभी आपको बताए हैं। तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि समर सीजन एनुअल कौन से flowers होते हैं। चार ऑप्शन दे देगा, उसमें से एक आपको चूज करना होगा। आगे बात करेंगे, दूसरा है रेनी सीजन एनुअल। तो रेनी सीजन एनुअल में आपका बल्सम होता है, कॉक्सकॉम्ब होता है, कैलोशिया और आपका गैलार्डिया। तो दोस्तों ये आपके ऐसे flowers हैं जो रेनी सीजन एनुअल्स होते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तीसरा आपका है विंटर सीजन एनुअल। तो दोस्तों ये आपके हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है एंटीरहिनम, चाइना एस्टर, कॉर्नफ्लावर्स, उसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट है स्वीट, अ, स्वीट सुल्तान है, उसके बाद पेटूनिया है और आपका कैंडी टर्फ है। ये सारे इंपॉर्टेंट आपके flowers हैं जो विंटर सीजन एनुअल्स flowers हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ से सोच-, आपको पता चला कि based on season of growing तीन टाइप से हम क्लासीफाई कर सकते हैं flowers को, जो कि मैंने अभी आपको बताया। आगे चलते हैं एक और इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन जो कि है बेस्ड ऑन flowers कलर। तो यहाँ पे flowers के कलर के बेस पे flowers को चार टाइप में क्लासीफाई किया जाता है, वाइट फ्लावरिंग, पर्पल, लेवेंडर और ब्लू फ्लावरिंग, उसके बाद यहाँ पे है येलो और ऑरेंज फ्लावरिंग और यहाँ पे है रेड और पिंक फ्लावरिंग। तो जानेंगे इन चारों के एग्जाम्पल्स। तो पहला बात कर लेते हैं वाइट फ्लावरिंग, जिसमें आपका एंटरहिनम है, एलिजम है, डायंथस है, चाइना एस्टर है, जिनिया है, क्रिसेंथेमम है, ग्लेडियोलस है और आपका गरबेरा है। तो दोस्तों ये आपके flowers ऐसे हैं जो वाइट कलर के flowers के लिए जाने जाते हैं, इसलिए इनको इस कैटेगरी में रखा गया है। आगे बात करेंगे पर्पल, लेवेंडर और ब्लू कलर। तो दोस्तों ये तीनों कलर के जो flowers हैं वो इस कैटेगरी में रखे गए हैं, जिसमें आपके डेजी rose, Carnation, dahlia, ageratum, China aster, उसके बाद आपका जो इंपॉर्टेंट है वो आपका यहाँ पर है पिटूनिया और यहाँ पे टिथोनिया और यहाँ पे डेजी। तो दोस्तों ये आपके ऐसे एग्जांपल्स हैं जो पर्पल, लेवेंडर और ब्लू कलर कैटेगरी में रखे गए हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। आगे है येलो और ऑरेंज कलर में तो आपका मैरीगोल्ड सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला, बोल सकते हो कि सबसे ज़्यादा जो येलो कैटेगरी को डिफाइन करता है वो आपका मैरीगोल्ड है, जीनिया है, उसके बाद गैलार्डिया है, rose है, ग्लेडियोलस है और आपका कार्नेशन है। और रेड पिंक में भी दोस्तों rose और ग्लेडियोलस कार्नेशन आते हैं क्योंकि ये कई मल्टी कलर के flowers होते हैं, इसलिए इनको कई कैटेगरी में रखा गया। तो यहाँ पे भी rose, ग्लेडियोलस, कार्नेशन, गरबेरा और आपका डेलिया। तो दोस्तों ये आपकी क्लासिफिकेशन हो गई बेस्ड ऑन फ्लावर कलर्स। आगे बात करेंगे तीसरी क्लासिफिकेशन जो कि है based on nature of growth. तो यहाँ पे ग्रोथ के अकॉर्डिंग कि उसका नेचर क्या है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे दो टाइप में flowers को क्लासीफाई किया गया है। पहला है एनुअल्स और दूसरा है पेरिनियल। तो एनुअल्स की बात कर लेते हैं तो उसमें दोस्तों आपका नेस्टर्टियम है, आइस प्लांट है, होली हुक है, स्वीट पी है, एनुअल क्रिसेंथेमम है, carnation, cornflower, sweet alyssum, dahlia, marigold, gerbera. तो ये सारे इंपॉर्टेंट आपके flowers हैं जो एनुअल्स flowers कहलाते हैं। इसलिए आपको ये याद रखना है कि एनुअल flowers में कौन कौन से flowers आते हैं और आपके पेरेनियल में कौन कौन से आते हैं। अगर पेरेनियल की बात करेंगे तो rose, जैस्मीन, क्रोसेंद्रा, उसके बाद एंथूरियम, ऑर्चिड, क्रिसेंथेमम, ये सारे आपके हिबिस्कस हो गया मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और आपका बुलबुस क्रॉप है, ये सारे आपके पेरेनियल सीजन में आते हैं। तो आपको ये याद रखना है कि पेरेनियल नेचर ऑफ ग्रोथ में आपके ये सारे इंपॉर्टेंट flowers आते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, कंटेंट हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना ताकि ऐसे ही वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहें। आगे बात करेंगे तो चौथी कैटेगरी है based on purpose of growing. तो किस पर्पस के लिए flowers को ग्रो किया जाता है, तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सात से आठ यहाँ पे टाइप्स हैं जो कि पर्पस ऑफ ग्रोइंग के लिए क्लासीफाई किए गए हैं flowers. जैसे बात करेंगे एक रॉकरी हो गया, तो रॉकरी के लिए दोस्तों आपके जो flowers हैं जो यूज़ किए जाते हैं वो आपके हैं एगेरेटम हो गया, एलिज्म हो गया, उसके बाद इंपॉर्टेंट आपका फ्लॉक्स है, लिनम है, और यहाँ पे आपका जो आपका है गोडेटिया और यहाँ पर यूफोरबिया। तो दोस्तों ये आपके ऐसे flowers हैं जो रॉकरी पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं। अगर हम हैंगिंग बास्केट वगैरह flowers लगाना चाहते हो तो उसके लिए आपके जो यूज़ होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ होगा ड्वार्फ एगेरेटम का, उसके बाद पोर्तुल का, उसके बाद आपका जो है वो आपका है बेगोनिया और आपका वर्बिना। ये आपके ऐसे flowers हैं जो हैंगिंग बास्केट में काफ़ी यूज़ किए जाते हैं, इसलिए इनको इस कैटेगरी में रखा गया है। आगे बात करेंगे एजिंग ऑफ बेड और पाथ। तो यहाँ पे दोस्तों पाथ के लिए या फिर बेड के एजिंग के लिए जो फूल यूज़ किए जाते हैं वो आपके यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, वो आपका है निजेला, उसके बाद आपका जो है वो आपका है ब्राकीकॉम, और यहाँ पे अगर बात करेंगे तो पेंजी, निगेला, ये सारे आपके इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं आपके flowers के जो कि पाथ के लिए, रास्तों के लिए यूज़ किए जाते हैं।
आगे बात करेंगे तो फ्रेग्रेंट flowers, ऐसे फ्लावर जो सुगंध के लिए जाने जाते हैं उनको इस कैटेगरी में रखा गया है। जैसे अगर हम बात करेंगे sweet alyssum, sweet sultan, sweet pea, stock, phlox, carnation, rose, jasmine और tuberose. दोस्तों tuberose मतलब होता है रजनीगंधा। तो यहाँ पे ये flowers फ्रेग्रेंस पर्पस के लिए यूज़ किए जाते हैं, जिसको सुगंध बोल सकते हो या फिर महक बोल सकते हो। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ से एग्जाम्पल्स हैं जो कि क्वेश्चन के रूप में आपके सामने आ सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं एक और इंपॉर्टेंट जो कि है बेडिंग पर्पस। तो दोस्तों बेडिंग पर्पस के लिए डेलिया हो गया, मेरीगोल्ड हो गया, फ्लॉक्स हो गया, वर्मिना हो गया, आइस प्लांट, कैंडी टर्फ, बल्सम और आपका पोर्टुलाका, ये सारे आपके flowers हैं जो बेडिंग पर्पस के लिए यूज होते हैं। एरोमेटिक के लिए बात करेंगे जो कि अरोमा बनाने के लिए, इत्र बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं, जो कि आपका rose, जैस्मिन और आपका tuberose हो गया। पॉट के लिए जो पॉट हम घर पर लगाते हैं उनमें सबसे अच्छे जो flowers हैं वो कौन कौन से हैं, कार्नेशन हो गया, क्रिसेंथेमम हो गया, डेलिया हो गया, rose, उसका जो इंपॉर्टेंट है वो आपका है एलोकेशिया, यहाँ पे ऑर्चिड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एंथूरियम और यहाँ पे आपका जो है बेगोनिया, ये आपके इंपॉर्टेंट flowers हैं जो कि पॉट पर्पस के लिए जाने जाते हैं, इसलिए इनको इस कैटेगरी में रखा गया है। आगे बात करेंगे फॉर लूज फ्लावर। अगर हम लूज फ्लावर की बात करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों मैरीगोल्ड, जैस्मीन, क्रोसेंद्रा और यहाँ पे आपका है बरलारिया और यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो आपका है chrysanthemum, China aster, sunflower, zinnia, rose और डेलिया, ये आपके लूज flowers के लिए जाने जाते हैं, इसलिए इसको इस कैटेगरी में डाला गया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर एग्जाम्पल आपको देखने को मिल रहे हैं। आगे बात करेंगे तो ड्राई flowers के लिए जो सूखे रूप में काफ़ी यूज़ किए जाते हैं, ऐसे पुष्प जिनको सुखा के भी हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, ऐसे flowers इस कैटेगरी में, जैसे हम बात करेंगे स्टैटिक हो गया, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है आपका वो आपका है गोम्फ्रेना, उसके बाद लिमोनियम, मैरीगोल्ड, rose, लेडी लेस और आपका निगेला, ये आपके इस इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं जो कि ड्राई flowers के रूप में काफ़ी यूज़ किए जाते हैं। अगर हम बात करेंगे हेज बनाने के लिए, जो हमने हेज और एज आपको पढ़ा रखा है उसकी प्लेलिस्ट ईजिली आप देख सकते हैं, पड़ी हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से सारी वीडियो आप देख सकते हैं। और हेज और एज के ऊपर काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो हमने बनाया है। तो यहाँ पे बात करेंगे तो आपका है लॉजोनिया, दुरंता, टेकोमा, उसके बाद आपका हिबिस्कस, मुरैया, ये दोस्तों आपके इंपॉर्टेंट है, एरालिया, और आपका यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो आपका है एकेलिफा। तो दोस्तों ये आपकी जो flowers हैं वो हेजिंग पर्पस के लिए काफ़ी यूज़ किए जाते हैं। तो जो क्लासिफिकेशन चल रहा है कि पर्पस के लिए जिसमें आपका हेजिंग पर्पस अगर आता है तो आपको ये एग्जाम्पल याद करने पड़ेंगे। आगे बात कर लेते हैं कट फ्लावर के लिए या फिर मॉडर्न flowers के लिए। तो यहाँ पे बात करेंगे rose हो गया, क्रिसेंथेमम हो गया, carnation, gerbera, anthurium, orchid, gladiolus और आपका tuberose. तो दोस्तों यहाँ पर स्टेम के साथ एक ट्रेंड है कि जो फ्लावर है उसका स्टेम भी साथ में रहता है, तो ये एक तरह से मॉडर्न फ्लावर कहलाते हैं, जिसमें मैंने अभी आपको एग्जांपल बताए, ये आपके कट फ्लावर और मॉडर्न फ्लावर में आते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ से हमने एग्जाम्पल्स जाने अकॉर्डिंग टू पर्पज और यूज। आगे बात कर लेते हैं Based on mode of propagation. तो दोस्तों प्रोपेगेशन के अकॉर्डिंग कौन कौन से टाइप्स हैं flowers के जिनको हमने क्लासीफाई किया है, तो वो आपके यहाँ पर चार हैं। आपका पहला है बुल्बोस प्लांट, फिर आपका है कॉर्मेलस प्लांट, उसके बाद है राइजोमेटस प्लांट, उसके बाद आपका है ट्यूबरीफेरस प्लांट। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे बुल्बोस प्लांट की, तो यहाँ पे आपका लिली हो गया और आपका नार्सिसस हो गया, ट्यूलिप हो गया और आपका tuberose, ये आपके दोस्तों बुल्बोस प्लांट में आते हैं according to mode of propagation. आगे बात करेंगे कॉर्मेलोस प्लांट की, तो ग्लेडियोलस और आपका क्रोकस हो गया, राइजोमेटस के लिए कैना और आपका इरिस हो गया, और यहाँ पर ट्यूबरी फेरस प्लांट के लिए आपका ढेलिया होगा। यहाँ से दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं कि बुल्बोस प्लांट इनमें से कौन से हैं या फिर राइजोमेटस प्लांट कौन से हैं, तो ईजिली आप यहाँ से अगर याद करेंगे तो इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। आगे बात करते हैं आज का लास्ट जो कि बेस्ड है, जो कि आपका है based on their end use and purpose. तो यहाँ पे एंड यूज के अकॉर्डिंग अगर हम बात करेंगे तो तीन टाइप में यहाँ पे क्लासीफाई किया गया है। एक आपका ट्रेडिशनल फ्लावर, एक नॉन ट्रेडिशनल और एक आपका इंडस्ट्रियल फ्लावर और वैल्यू एडेड फ्लावर। तो ट्रेडिशनल फ्लावर का मतलब है ऐसे पुष्प जो कि हमारे रिलीजियस जो हमारे सेरेमनीज होती हैं, अनुष्ठान होते हैं, वहाँ पर यूज़ किए जाते हैं, या फिर कोई सजावट होती है वहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, या फिर मंदिर में वर्शिप के लिए यूज़ किए जाते हैं। ऐसे flowers हमारे ट्रेडिशनल flowers कहलाते हैं। जैसे आपका एग्जाम्पल जैस्मिन हो गया, rose हो गया, मम्स हो गया, मैरीगोल्ड, क्रोसेंद्रा हो गया, tuberose, और उसके बाद आपका जो है बरलारिया और आपका यहाँ पे है गैलार्डिया। तो दोस्तों ये आपके एग्जाम्पल्स ऐसे हैं जो ट्रेडिशनल फ्लावर के रूप में यूज़ किए जाते हैं। आगे बात करेंगे दूसरा जो कि आपका है नॉन ट्रेडिशनल, ऐसे फ्लावर जो ट्रेडिशनली नहीं यूज़ होते हैं। जैसे अगर हम बात करेंगे तो ये मॉडर्न फ्लावर कहलाते हैं जो आज के टाइम में यूज़ होते हैं। तो इसमें दोस्तों होता क्या है कि ये कट फ्लावर होते हैं और मॉडर्न फ्लावर हो सकते हैं। आगे बात की जा रही है कि generally flowers are harvested along with a long stem और स्टाल। तो यहाँ पे एक लॉन्ग स्टेम के साथ उसको हार्वेस्ट किया जाता है जिसमें फ्लावर भी होता है और एक बड़ी स्टेम होती है जिसको गिफ्ट पर्पस के लिए हम काफ़ी यूज़ करते हैं। तो ये ऐसे flowers हैं जो मॉडर्न पर्पस के लिए काफ़ी यूज़ हो रहे हैं, इसीलिए इनको नॉन ट्रेडिशनल flowers में डाला गया है। इसके एग्जाम्पल्स हैं हाईटेक rose हो गया, गरबेरा हो गया, कार्नेशन हो गया, क्रिसेंथेमम हो गया, ग्लेडियोलस और आपका ऑर्चिड। ये दोस्तों आपके मॉडर्न flowers कहलाएंगे या फिर कट flowers कहलाएंगे, किसी भी तरह से आप इनको बोल सकते हो, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। आगे बात करेंगे इंडस्ट्रियल फ्लावर या वैल्यू एडेड फ्लावर। तो जैसा कि नाम से क्लासीफाई हो रहा है कि ऐसे फ्लावर जो इंडस्ट्री पर्पज से काफ़ी यूज़ होते हैं, जो कि इंडस्ट्री में ऑयल एक्सट्रैक्शन और एरोमा के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो यहाँ पे जो ऐसे flowers हैं जिनसे हम कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, जैसे आपका गुलकंद हो गया, उसके बाद आपका जो गुलरोहन हो गया, पिगमेंट हो गया, या फिर कोई कलर बना रहा है, तो ऐसे flowers हम यूज़ करते हैं, उनको इंडस्ट्रियल फ्लावर बोला जाता है या फिर वैल्यू एडेड फ्लावर के नाम से जानते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि these are used as a raw material in industry for extraction of essential oil. तो ये एक तरह से रॉ मटेरियल की तरह यूज़ होते हैं जो कि ऑयल निकालने में काम आते हैं ऐसे फूल जिनका ऑयल काफ़ी यूज़ होता है, या फिर preparation of some edible product, या फिर कोई खाने योग्य या कोई खाद्य पदार्थ हम बनाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, जैसे गुलकंद हो गया, ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला प्रोडक्ट है जो कि आपका वैल्यू एडेड प्रोडक्ट आप बोल सकते हो। तो ऐसे flowers दोस्तों जो कि हमारे उनकी जो आप बोल सकते हो हार्वेस्टिंग के बाद ही प्रोसेसिंग की जाती है, ऐसे हमारे flowers इंडस्ट्रियल फ्लावर कहलाते हैं। जैसे एग्जांपल की बात करेंगे tuberose हो गया, जैस्मिन, rose और मैरीगोल्ड। तो rose को आप जानते ही हो जिससे गुलकंद बनाया जाता है। तो दोस्तों ये हो गई हमारी मेन क्लासिफिकेशन। अब बात कर लेते हैं आज की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है fruit of rose is known as. तो rose के फ्रूट को किस नाम से जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में आ भी चुका है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका हिप्स, HIPS। तो आपको ये याद रखना है कि ये नहीं है, उसके बाद आपका ये भी नहीं है, केवल हिप्स आपका सही है जिसमें HIPS है। तो यही दोस्तों आपका फ्रूट ऑफ rose कहलाता है। Option number A is the right answer. आगे बात करेंगे banana is commercially propagated by. तो यहाँ पे बात की जा रही है बनाना कमर्शियली प्रोपोगेट किया जाता है किसके द्वारा? कॉम्स के द्वारा, सकर के द्वारा, सीड के द्वारा या फिर लेयरिंग के द्वारा। तो इसका सही आंसर है option number B, banana is commercially propagated by suckers. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे बात कर लेते हैं एक और important question, the fruit products order 1956 order lays down mandatory standard for. तो यहाँ पे बात की जा रही है कि जो FPO है, फ्रूट प्रोडक्ट ऑर्डर, जो कि 1956 में आया था, वो लोग दोस्तों किस लिए आया है, किस फ्रूट के लिए बनाया गया है। तो दोस्तों ये ऑर्डर जो था वो आपका प्रोसेस्ड फ्रूट्स के लिए बनाया गया है। ऐसे फ्रूट जिनकी प्रोसेसिंग की जाती है उन्हीं को हम प्रोसेस फूड बोलते हैं। जैसे आपका गुलकंद हो गया, केचप हो गया, कोई भी आपका फूड हो सकता है। तो ऐसे फूड के लिए एक ऑर्डर तैयार किया गया था जो कि 1956 में आया था, जिसको फ्रूट प्रोडक्ट ऑर्डर के नाम से जानते हैं। आगे बात करेंगे एक और important question, hips are the rich source of. तो यहाँ पे जो rose का फ्रूट है जिसको हिप्स बोलते हैं, यहाँ पे क्लियर हो गया है। अब बात की जा रही है कि जो हिप्स है वो किसका रिच सोर्स है, सबसे ज़्यादा उसमें क्या होता है, vitamin A, vitamin B, vitamin K या फिर विटामिन सी। तो इसका सही आंसर है option number D, vitamin C तो सबसे ज़्यादा आपको पाया जाता है हिप्स में, जो कि rose का फ्रूट होता है। आगे बात कर लेते हैं एक और लास्ट क्वेश्चन, और उसके बाद आपके लिए बहुत प्यारा सा क्वेश्चन आ रहा है जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। Which of the given is richest source of iron. तो इनमें से सबसे ज़्यादा रिचेस्ट सोर्स ऑफ आयरन कौन सा है, या बोल सकते हो कि इनमें से सबसे ज़्यादा आयरन किस फूड में पाया जाता है, या फिर ड्राई करौंदा में, या डेट में, वॉलनट में, या फिर कैश्यू नट में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ड्राई करौंदा। तो सबसे ज़्यादा जो आयरन पाया जाता है वो आपका ड्राई करौंदा में पाया जाता है, ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब बात कर लेते हैं आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके लिए है और बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, tuberoses are commercially propagated by. तो यहाँ पे बात की जा रही है कि जो रजनीगंधा होता है, tuberose होता है, उसको कमर्शियली प्रोपोगेट करते हैं किसके द्वारा। इसका आंसर आपको बिना गूगल किए कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको आज का सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए ताकि सभी स्टूडेंट तक घर बैठे ये वीडियो पहुंच सके। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज़ आप कमेंट करिए, मैं कोशिश करूंगा उसका आंसर देने की। इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel से मिल जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।